नमस्कार दोस्तों, चलिए आज बनाते हैं potato stick. इसका क्रिस्पीनेस और टेस्ट सच में बहुत ही लाजवाब है। बस एक बार बनाकर देखिए, फिर आप बार बार बनाएँगे। potato stick बच्चों को बहुत पसंद आती है, तो आइए शुरू करते हैं। सात से आठ मीडियम साइज़ के आलू लेकर उन्हें बॉयल करके पील कर लेंगे। अब एक ग्रेटर की मदद से इनको ग्रेट कर लें। मिलाएँगे इसमें एक चम्मच नमक, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच ओरिगानो और तीन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। अगर कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप अरारोट भी मिला सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका एक टाइट सा डो बना लेंगे। अगर डो में आपको थोड़ा सा गीलापन लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर या मैदा मिला दें। अब इसे दो भागों में डिवाइड कर लेंगे। अब बटर पेपर लेंगे, उसमें मैदे की डस्टिंग करेंगे और जो डो हमने बनाकर रखा हुआ था उसे दो बटर पेपर के बीच में रखकर रोल कर लेंगे। इसे धीरे-धीरे हल्के हाथ से रोलिंग पिन से रोल करना है, ज़्यादा प्रेशर इसके ऊपर नहीं बनाना है। अगर आपने डो को हार्ड बनाया हुआ है तो उसमें आपको डस्टिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए डो अब हमारा फ्लैट हो चुका है। इसकी साइड्स को हम काट लेंगे और इसे रेक्टेंगल शेप दे देंगे। दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अब इसे हम पतली पतली स्ट्रिप्स में काट लेंगे। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बस आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। अब एक कढ़ाई में तेल गरम करके एक एक करके इन स्ट्रिप्स को हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, गैस की आंच मीडियम टू हाई होनी चाहिए। बस अब इन्हें हम क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए बनकर तैयार हो गए हमारे potato stick.
थोड़ा सा आलू का मसाला बचा हुआ था तो मैंने उससे potato balls बना ली हैं। बाहर से क्रिस्प और अंदर से सॉफ्ट, सच में बहुत ही लाजवाब है। तो दोस्तों, potato sticks और balls बनके हमारे तैयार हो गए हैं। अब सॉस बनाने के लिए थोड़ा सा केचप और थोड़ा सा चिली सॉस मिक्स कर लें और उसमें डिप करके इनका आनंद लीजिए। तो दोस्तों, आप भी बनाइएगा और अपने सुझाव मुझ तक ज़रूर भेजिएगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दें। Thank you.